एक मिनट सर, मेरा एक सवाल है। हेलो सर, मुझे भी कुछ पूछना है। एक्सक्यूज मी सर, इधर देखिए, मुझे भी कुछ पूछना है, क्या मैं पूछ सकता हूँ? अयो अन्ना सतीश जी, तुम सबका सवाल ले रहे हो तो एक हमारा भी सवाल है जी। लेकिन सर पहले मैं आया तो मैं सवाल पूछूंगा। नहीं सर, पहले मैं पूछूंगा, मुझे अर्जेंट है। हेलो सर, हमको भी तो अर्जेंट है, हमें थोड़ी यहाँ पे बैठे रहना है। अयो हमको भी तो अर्जेंट है जी। लेकिन पहले मैं मैं पहले मैं मैं सर सर सबको मौका मिलेगा, एक एक करके पूछो।
सर सर मैं पहले अरे साइलेंट!
पहले आप आए हो तो पहले आप पूछो, क्या सवाल है आपका बताइए। ओके सर। सर मैं एक कॉलेज स्टूडेंट हूँ और मुझे डेली पढ़ाई के लिए एक laptop लेना है, तो मैं कौन सा laptop लूँ ये मुझे पूछना है। ओके, तो अब आपका सवाल बताइए। सर मेरा सवाल ये है कि मैं भी आपकी तरह एक टीचर हूँ और मुझे ऑनलाइन पढ़ाना है बच्चों को, तो मेरे लिए कौन सा laptop सही रहेगा बच्चों को पढ़ाने के लिए जूम मीटिंग वगैरह पे? समझ गया, बताऊंगा, लेकिन पहले इनका सवाल मैं लेता हूँ। क्या है आपका सवाल, बोलिए। सर मैं ये पूछना चाहता हूँ कि मैं एक ग्राफिक स्टूडेंट हूँ और मैं फोटोशॉप, कोरल ड्रॉ, इलस्ट्रेटर जैसे सॉफ्टवेयर अभी सीख रहा हूँ, तो मेरे लिए कौन सा laptop सही रहेगा? ओके, गॉट इट. अब अन्ना आपका सवाल बोलिए। अयो सतीश जी, हम तो दुकानदार है जी, बोले तो हमारा एक स्टोर है, उसका अकाउंटिंग हमें मेंटेन करना पड़ता है, स्टॉक की एंट्री रखनी है और इन सभी कामों के लिए मुझे एक laptop की ज़रूरत है, तो मुझे कौन सा laptop लेना चाहिए? ओके, तो इन सभी का सवाल ये है कि भाई इनको laptop लेना है, लेकिन ये कंफ्यूज है, इनको पता नहीं कि बेसिकली मैं स्टूडेंट हूँ तो कौन सा laptop लूँ, मैं टीचर हूँ तो मैं कौन सा लूँ, मैं ग्राफिक स्टूडेंट हूँ या फिर मैं एक दुकानदार हूँ तो मेरे लिए कौन सा laptop सही रहेगा। तो आज की वीडियो में मैं ये सारे सवालों के जवाब देने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, laptop लेने के पहले आपके मन में बहुत सारे डाउट रहते हैं, क्योंकि आपको आइडिया नहीं रहता कि भाई कौन सा प्रोसेसर लेना चाहिए, कितना स्टोरेज होना चाहिए, कौन सी स्क्रीन साइज़ का हमें laptop लेना चाहिए, कितनी रैम होनी चाहिए। ऐसे ढेर सारे सवाल आपके मन में आते रहेंगे। आपने सुना रहेगा कहीं से कि भाई रैम इतनी होनी चाहिए, स्टोरेज इतना होना चाहिए, लेकिन इन सारी चीज़ों को डिटेल में मैं आज बताने वाला हूँ। इस वीडियो को देखने के बाद आपका ये डाउट क्लियर हो जाएगा कि भाई मुझे लेना कौन सा चाहिए laptop बेसिकली। और कुछ laptop मैं यहाँ पे सजेस्ट भी करूँगा जो इन कैटेगरी में अगर आप हो तो कौन कौन सी कैटेगरी, सारी चीज़ें मैं बताऊंगा डिटेल में इस वीडियो में। तो मैं सतीश, कंप्लीट टेक्नोलॉजी चैनल में आप सबका स्वागत करता हूँ। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों नया laptop कौन सा ले, कौन से कॉन्फ़िगरेशन वाला ले, ये सवाल का जवाब देने से पहले मैं आपको पूछना चाहूँगा कि भाई आप laptop का यूज़ क्या करने वाले हो, ये आपको पता होना चाहिए। दूसरा है कि भाई आपका बजट कितना है, ये दो सवाल के जवाब आपको पता होना चाहिए, राइट। आप कितना अफोर्ड कर सकते हैं ये आपको पता होना चाहिए। आपका यूज़ क्या है बेसिकली, क्या आप कॉलेज स्टूडेंट हो, क्या आप टीचर हो, क्या आप वर्क फ्रॉम होम करने वाले एम्प्लॉय हो, या फिर आप एक दुकानदार हो यानी शॉप ओनर हो, या फिर आप ग्राफिक स्टूडेंट हो, या फिर आप गेमिंग खेलने के लिए laptop लेना चाहते हो, या Video editing के लिए आप laptop लेना चाहते हो। तो इनमें से कौन से कैटेगरी में आप आते हो, क्या आप laptop का इस्तेमाल करने वाले हो, ये पहले आपको पता होना चाहिए, क्योंकि उसके हिसाब से मैं आपको कॉन्फ़िगरेशन बताऊंगा। laptop लेते समय आपको ये छह चीज़ें नोटिस करनी चाहिए। सबसे पहले प्रोसेसर, उसके बाद RAM, storage, display, OS, battery life.
अब प्रोसेसर के बारे में मैं डिटेल में बताता हूँ, ओवरऑल मार्केट में कौन कौन से प्रोसेसर चालू है, फिर मैं आपको कौन सा प्रोसेसर सिलेक्ट करना चाहिए आपकी कैटेगरी के हिसाब से ये भी बताऊंगा। तो ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो intel और AMD ये दो कंपनी मार्केट में है प्रोसेसर में, और intel के I three, I five, I seven, I nine ये सीरीज़ के प्रोसेसर मार्केट में अभी अवेलेबल है, और वही AMD के ryzen three, five, seven, nine Intel के कंपेयर में मार्केट में अवेलेबल है। यहाँ पे रैम में देखेंगे तो फोर जी बी रैम का laptop आपको मिलेगा मार्केट में, एट जी बी रैम का मिलेगा, सिक्सटीन जी बी रैम का मिलेगा। रैम जो कि आपके laptop का स्पीड बढ़ाता है काम करने में। तो ये अलग अलग रैम के laptop आपको मार्केट में देखने मिलेंगे। साथ में स्टोरेज ड्राइव में आपको two fifty six G B S S D, then five twelve G B S S D और one T B H D D with two fifty six G B S S D basically. तो ये जो स्टोरेज है बेसिकली एस एस डी और एच डी डी, मतलब क्या होता है एस एस डी यानी कि सॉलिड स्टेट ड्राइव और एच डी डी यानी हार्ड डिस्क ड्राइव। अगर मैं मोटा मोटी बताऊँ तो एच डी डी जो होता है बेसिकली एक मैकेनिकल ड्राइव होता है जिसमें रीड राइट स्पीड थोड़ा सा कम रहता है। याद रखिए अगर आप हार्ड डिस्क लेते हो तो उसमें रीड राइट स्पीड कम है, मतलब क्या होता है कि आप कंप्यूटर जब स्टार्ट करोगे तो वो बूटिंग के लिए थोड़ा सा टाइम लेगा, कोई एप्लीकेशन चालू होने के लिए भी टाइम लेगा। मतलब नॉर्मली पहले एच डी डी यूज़ होता था लेकिन वो कुछ सेकेंड्स लेता था कोई भी एप्लीकेशन या बूटिंग के लिए। और अब अगर आप एस एस डी इंस्टॉल करते हो तो यहाँ पे बहुत क्विक बूटिंग होता है, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है मेमोरी कार्ड की तरह एक चिप फॉर्मेट में आपके सॉलिड ड्राइव आपके laptop में अवेलेबल रहता है, एक मैकेनिकल डिवाइस नहीं रहता है, मोटर वगैरह नहीं रहता है जो एच डी डी में नॉर्मली रहता है। तो अगर आप एच डी डी लेने का सोच रहे हो तो एच डी डी देखिए सस्ता तो रहता है मार्केट में, मतलब one T B H D D अगर आप मार्केट से लोगे तो वहाँ पे तीन हज़ार से साढ़े तीन हज़ार में आपको मिल जाएगी, मुंबई का प्राइस बता रहा हूँ। और अगर आप वन टी बी का एस एस डी लेने जाओगे तो लगभग आपको वहाँ पे देने पड़ेंगे आठ से नौ हज़ार रुपये, राइट। तो यहाँ पे एस एस डी थोड़ा सा कॉस्टली भी होता है, लेकिन आपको स्टोरेज इंपॉर्टेंट है तो, तो आप एच डी डी की तरफ जा सकते हैं। आपको स्पीड मतलब आपकी एप्लीकेशन फास्ट बूट होनी चाहिए तो आप एस एस डी की तरफ जा सकते हैं। मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा सिलेक्ट करना चाहिए, लेकिन ओवरऑल स्टोरेज ये मार्केट में अवेलेबल रहते हैं अलग अलग। तो आगे हम देखते हैं laptop के डिस्प्ले के बारे में। थर्टीन इंच का डिस्प्ले अवेलेबल रहता है, फोर्टीन इंच का डिस्प्ले अवेलेबल रहता है, फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच का डिस्प्ले अवेलेबल रहता है, सिक्सटीन और सेवनटीन इंच का डिस्प्ले अवेलेबल रहता है। तो ये अलग अलग डिस्प्ले अवेलेबल रहते हैं। इसमें एच डी भी रहता है, हाई डेफिनेशन, इसमें एफ एच डी रहते हैं, ओलेड स्क्रीन रहती है और ढेर सारे अलग अलग डिस्प्ले होते हैं। वो जैसे आप जितना बजट अफोर्ड कर सकते हो उसके हिसाब से आगे और भी डिस्प्ले मिल जाते हैं। फिलहाल आपको ये मैंने स्क्रीन साइज के बारे में बताया। अब हम ओ एस के बारे में जानते हैं। कुछ laptop डॉस के साथ आपको मिलते हैं मार्केट में, या फिर ऑनलाइन आप देखोगे तो कुछ laptop विंडोज़ टेन इंस्टॉल करके मिलते हैं, प्री इंस्टॉल रहता है उसमें, और कुछ विंडोज़ इलेवन के साथ मिलते हैं। और बैटरी लाइफ देखेंगे तो कुछ laptop फाइव आवर्स यहाँ पे बताते हैं, मतलब सेवन टू एट आवर्स वो लोग क्लेम करते हैं और फाइव आवर्स आपको मिलता है बेसिकली। यहाँ पे एट टू नाइन आवर्स जो लोग क्लेम करते हैं वो सेवन आवर्स बैटरी लाइफ वहाँ पे एक्चुअली देते हैं। और जहाँ पे टेन आवर्स बैटरी लाइफ होती है laptop की, सपोज आपको मिलती है, वो लोग क्लेम करते हैं बारह से तेरह घंटा हमारा बैटरी लाइफ है। तो बेसिकली ये बैटरी लाइफ अवेलेबल रहती है अलग अलग। तो ये ओवरऑल मैंने आपको बताया कि भाई processor, RAM, storage, display, OS या बैटरी लाइफ क्या क्या चीज़ें अवेलेबल रहती है laptop के अंदर। तो अब मैंने आपको बोला था कि भाई आप वर्क फ्रॉम होम कर रहे हो या फिर आप कॉलेज स्टूडेंट हो, तो इन कैटेगरीज में अगर हो, college student, teacher, work from home, shop owner, ये नीचे की तीन कैटेगरीज हम हटा देते हैं।
जो graphic student, video editing, ये बाद में मैं बताऊंगा इनके लिए, क्योंकि ये थोड़ा सा इनके लिए अलग कॉन्फ़िगरेशन का यहाँ पे laptop चाहिए। लेकिन अगर college student, teacher, work from home और शॉप ओनर अगर आप हो तो आपको क्या क्या चीज़ें देखनी चाहिए, आपको प्रोसेसर में क्या देखना चाहिए, आपको रैम में क्या देखना चाहिए, स्टोरेज कितना होना चाहिए, डिस्प्ले क्या होना चाहिए, ओएस क्या होना चाहिए, बैटरी लाइफ क्या होना चाहिए, ये चीज़ें मैं आपको सबसे पहले बताऊंगा इन कैटेगरी में जो लोग फिट होते हैं उनके लिए। तो अगर आप इन कैटेगरी में हो तो सबसे पहले मैं आपको प्रोसेसर के बारे में बताऊंगा। intel का आई थ्री या ryzen का थ्री प्रोसेसर का लेटेस्ट जनरेशन वाला प्रोसेसर आपको सिलेक्ट करना चाहिए। लेटेस्ट जनरेशन ध्यान से देखिए मैं क्या बोल रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे लेटेस्ट जनरेशन अगर आप देखेंगे intel में तो आई थ्री का tenth generation, eleven generation, twelfth generation, twelfth एकदम लेटेस्ट रहेगा, इलेवंथ लेंगे तो भी चलेगा, टेंथ भी चलेगा, बट उससे नीचे जाएंगे तो नॉट गुड। और आई थ्री प्रोसेसर मैं इसलिए रिकमेंड कर रहा हूँ क्योंकि ये थोड़ा सा परफॉर्मेंस वाला प्रोसेसर है। अगर आप वहाँ पे डेली ऑनलाइन लेक्चर्स भी लेना चाहते हो आप स्टूडेंट्स का, या फिर आप एक शॉप ओनर हो जहाँ पे आप अपने टैली में आप अपनी इनवाइस बनाना चाहते हो, या फिर आप एक कॉलेज स्टूडेंट हो, डेली आपका कुछ ना कुछ टास्क रहता है वर्ड में, एक्सेल में या पावर पॉइंट में आप पीपीटी बनाते हो, तो उस टाइम पे आप इस प्रोसेसर पे अच्छे से काम कर पाओगे। तो आपको ये प्रोसेसर एटलीस्ट सिलेक्ट करना चाहिए, जो कि लगभग तीस हज़ार से लेकर चालीस हज़ार के जो laptop रहते हैं उसमें ये प्रोसेसर मिलता ही मिलता है दोस्तों। हाँ, चालीस हज़ार के ऊपर जाएंगे तो आपको आई फाइव मिलेगा और तीस हज़ार के नीचे जाएंगे तो उससे एक दो laptop में आपको आई थ्री मिल सकता है, लेकिन वो ओल्ड जनरेशन का मिलेगा। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि भाई आई थ्री का लेटेस्ट जनरेशन प्रोसेसर पहले होना चाहिए। दूसरा आपको देखना चाहिए एटलीस्ट आठ जी बी रैम। अब चार जी बी रैम के भी laptop मिलते हैं मार्केट में, लेकिन आठ जी बी इसलिए मैं बोल रहा हूँ क्योंकि आगे तीन चार साल आप laptop यूज़ करने वाले हो सपोज, तो आगे चलकर ये एप्लीकेशंस अपडेट होने वाले, जैसे आप जूम पे लेक्चर ले रहे हो, टीचर हो, तो ये एप्लीकेशन अपडेट होने वाला है, इसमें कुछ ना कुछ नई चीज़ें आने वाली है, तो उस टाइम पे ये रैम आपका चार जी बी का अगर है तो सपोर्ट करना चाहिए ना भाई। तो इसलिए आठ जी बी रैम का मैं यहाँ पर आपको रिकमेंड करूँगा कि एटलीस्ट आठ जी बी रैम आपके laptop में होना चाहिए। दूसरा है कि स्टोरेज में देखिए, आपके लिए स्टोरेज इंपॉर्टेंट है तो आप जा सकते हैं हार्ड डिस्क की तरफ। मैंने पहले ही बताया हार्ड डिस्क में ज़्यादा स्टोरेज आपको मिलता है कम रेट में, वन टी बी का हार्ड डिस्क आपको मिल जाएगा, तीन साढ़े तीन हज़ार में वो हार्ड डिस्क मार्केट में अवेलेबल रहता है वन टी बी का। लेकिन वही अगर आपको स्टोरेज नहीं है, आप चाहते कि भाई बटन प्रेस करते ही laptop चालू हो जाए, फटाक से आपके सामने स्क्रीन आ जाए, एप्लीकेशन फटाफट ओपन हो जाए, तो रीड राइट स्पीड के लिए आप एस एस डी की तरफ जा सकते हैं। टू फिफ्टी सिक्स जी बी की एस एस डी आपके लिए इनफ है अगर आपका ज़्यादा स्टोरेज नहीं है laptop में, और या फिर आप फाइव ट्वेल्व जी बी के एस एस डी की laptop की तरफ भी जा सकते हैं। इस Video में मैं आपको कुछ laptop सजेस्ट भी करूंगा, डोंट वरी। ऐसे भी laptop आ रहे हैं जिसमें स्टोरेज के लिए वन टी बी एच डी लगाया रहता है और साथ में टू फिफ्टी सिक्स जी बी का एस एस डी भी रहता है जिसमें ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल रहता है, जिससे कि आपका कंप्यूटर बूट फास्ट वगैरह हो, तो ये भी आप चूज कर सकते हैं। उसके बाद डिस्प्ले साइज में मैं रिकमेंड करूंगा, अगर आप laptop डेली कैरी कर रहे हो आपके साथ में, स्टूडेंट हो तो आप डेली एक जगह से दूसरी जगह लेके जा रहे हो, कॉलेज लेके जा रहे हो, या फिर आप डेली कैरी कर रहे हो, तो आपको फोर्टीन इंच का laptop ठीक रहेगा। पोर्टेबिलिटी के ऊपर डिपेंड है भाई, आप यहाँ पे डेली आप laptop को कैरी करना चाहते हो तो डिस्प्ले साइज आपको छोटी सिलेक्ट करनी पड़ेगी, या फिर अगर आपको लगता है कि यार मैं कभी कभार ही कैरी करता हूँ तो फिफ्टीन पॉइंट इंच भी ठीक रहेगा आपके लिए। तो अब ऑपरेटिंग सिस्टम में मैं बताऊँ कि आपको लेटेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम की तरफ जाना है, विंडोज़ 11। याद रखिए विंडोज़ 11 आप इंस्टॉल करके लीजिए वहाँ से। विंडोज़ 10 रहेगा तो उनको बोलिए कि मुझे अपडेट करके दीजिए, एटलीस्ट विंडोज़ 11 रहेगा तो बेहतर रहेगा, क्योंकि अब ये लेटेस्ट और उसमें बहुत सारे नए फीचर्स भी आपको सीखने मिलेंगे दोस्तों। और बैटरी लाइफ एटलीस्ट आप देखोगे कि भाई कंपनी क्लेम कर रही नाइन आवर्स का, तो आपको सिक्स टू सेवन आवर्स तो मिलेगा मिलेगा, राइट। तो सेवन आवर्स का बैटरी लाइफ रहेगा तो ठीक है ना भाई, दिन भर आप काम कर सकते नहीं तो आपको चार्जर लेके घूमना पड़ेगा, राइट। तो इससे अच्छा कि आप पहले देखो कि भाई बैटरी लाइफ एटलीस्ट वो लोग नाइन आवर्स क्लेम कर रही कंपनी, तो सिक्स टू सेवन आवर्स आपको मिलेगा। तो सेवन आवर्स मिनिमम मैं बोलता हूँ कि बैटरी लाइफ होनी चाहिए उस laptop की। तो ये चीज़ें आपको पहले laptop लेने के पहले देखनी चाहिए जो आपके स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है। आई थ्री या ryzen थ्री का प्रोसेसर, आठ जी बी की रैम, टू फिफ्टी या फाइव ट्वेल्व जी बी का एस एस डी या फिर वन टी बी की एस एस डी अगर आपको स्टोरेज इंपॉर्टेंट है। फोर्टीन इंच का laptop अगर आपको डेली कैरी करना है laptop को तो, और दूसरा एक विंडोज़ इलेवन और मिनिमम सेवन आवर्स की बैटरी। तो चलिए ये तो कॉन्फ़िगरेशन मैंने आपको बताया, लेकिन अभी आपका कहना होगा कि सर कोई laptop भी रिकमेंड करो, तो मैं कुछ laptop यहाँ पे बताने वाला हूँ, डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक भी मैं आपके लिए दे दूंगा। जो कि पहला है एसर की तरफ से, एसर का वन फोर्टीन। ये जो laptop है बेसिकली इसमें AMD का थर्ड जनरेशन का ryzen प्रोसेसर अवेलेबल है, थ्री टू फाइव जीरो वाला ryzen प्रोसेसर आपको मिल जाएगा। उसके साथ यहाँ पे डिस्प्ले 14 इंच का एंटी ग्लेयर डिस्प्ले आपको मिल जाएगा। और यहाँ पे इजी टू कैरी, इसका वेट खाली डेढ़ के जी है। जो मैंने आपको बोला था कि भाई 14 इंच का रहेगा तो 1.5 के जी तक इसका वेट रहेगा। साथ में इसमें रैम है eight G B D D R four, जो कि अच्छी मेगाहर्ट्ज़ का है, two six two triple six megahertz की रैम अवेलेबल है। एक्सपांडेबल रैम है ये up to thirty two G B, इसमें आगे चलकर आप थर्टी टू जी बी तक का रैम लगा सकते हैं, याद रखिए इस laptop में। और इसमें एस एस डी जो पहले से प्री इंस्टॉल है वो टू फिफ्टी सिक्स जी बी की होती है, N V M E M dot two S S D इसमें लगी हुई रहती है, जो कि लेटेस्ट है एस एस डी में एम डॉट टू, तो वो भी बढ़िया रहेगा आपके लिए। साथ में ये एक्सपांडेबल एस एस डी, इसमें टू पॉइंट फाइव इंच का स्लॉट अवेलेबल है स्टोरेज के लिए, आप इसमें एस एस डी भी लगा सकते हैं। इसमें ए एम डी का रेडॉन ग्राफिक्स इनबिल्ट रहता है इस laptop के अंदर, और विंडोज़ 11 प्री इंस्टॉल रहता है। तो मैंने जो चीज़ें आपको कही थी ना ये laptop के अंदर प्रॉपरली यहाँ पे आपको दिखाई दे रही सारी चीज़ें यहाँ पे है। और ये laptop का जो कॉस्ट है अमेजोन पे मैंने देखा था, अभी हाल ही में एक स्क्रीनशॉट भी निकाल के रखा है आपको दिखाने के लिए, लगभग 29,000 में ये laptop अभी मिलता है। मुझे नहीं पता कि आप जब इसे देख रहे हो अमेजोन पे बाद में तो इसका रेट क्या रहेगा, कम भी होगा ज़्यादा भी होगा, लेकिन फिलहाल इसका रेट 29,000 पे। ये पॉकेट फ्रेंडली laptop है एसर की तरफ से, तो मैं रिकमेंड करूँगा अगर आपको लगता है कि भाई मैं कॉलेज स्टूडेंट हूँ और मेरे लिए एक बजट फ्रेंडली laptop चाहिए तो आप इस laptop की तरफ जा सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक मैंने दी है। दूसरा laptop और मैं बताना चाहूँगा यहाँ पे एचपी की तरफ से है। अगर आपको लगता है कि भाई थोड़ी सी बिल्ड क्वालिटी अच्छी हो laptop की, थोड़ा सा मेरा बजट भी मैं बढ़ाने के लिए तैयार हूँ, तो एचपी का फिफ्टीन एस ryzen थ्री प्रोसेसर का आप ले सकते हैं। AMD का ये ryzen प्रोसेसर आपको मिल जाएगा, साथ में रैम एट जी बी एक्सपांडेबल मिलेगी, डिस्प्ले साइज यहाँ पे आपको 15.6 मिलता है। देखिए वो जो प्रोसेसर है पहले एसर में वही प्रोसेसर यहाँ पे आपको मिलेगा, लेकिन यहाँ पे आपको डिस्प्ले साइज अलग मिल रही है 15.6, रैम लगभग सेम है, एस एस डी भी टू फिफ्टी सिक्स जी बी है, यहाँ पे इनबिल्ट ग्राफिक्स सेम वहाँ पे रेडॉन का ग्राफिक मिलता था, एएमडी का रेडॉन ग्राफिक्स मिलता था, यहाँ पे इनबिल्ट ग्राफिक्स आपको मिल रहा है। विंडोज़ 11 है, इसमें ऑफिस भी इंस्टॉल करके आपको मिलता है लाइफ टाइम एक्सेस के साथ। ऑफिस 2021, वहाँ पे ऑफिस नहीं मिलता है आपको, एम एस ऑफिस, राइट। यहाँ पे ऑफिस भी इंस्टॉल करके मिल रहा है। और बैटरी ये क्लेम कर रहे हैं नाइन आवर्स का, मतलब सिक्स टू सेवन आवर्स कहीं पे नहीं गए। और यहाँ पे बिल्ट इन अलेक्सा है, वॉइस कमांड अलेक्सा का, और ये फास्ट चार्ज को सपोर्ट करता है। फिफ्टी परसेंटेज बैटरी चार्ज होती है फोर्टी मिनट्स के अंदर, और फिंगरप्रिंट रीडर भी है। तो ये आपके लिए बेस्ट रहेगा। थोड़ा सा बजट अगर आप बढ़ाओगे यहाँ पे सात सौ आठ सौ रुपये, तो यहाँ पे आपको लगभग तीस हज़ार में ये मिल जाएगा एच पी का फिफ्टीन ईयर्स laptop. ये आप देख सकते हैं, इसकी भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में आपके लिए दी है। तो मैंने कुछ laptop आपको सजेस्ट किए, अगर आप एक बेसिक एप्लीकेशंस आप रन करना चाहते हो, आप जहाँ पे डेली ज़्यादा मल्टीटास्किंग नहीं कर रहे हो, तो आप ये laptop की तरफ जा सकते हैं। ये बजट फ्रेंडली, और मैंने आपको बताया कि भाई प्रोसेसर भी इसमें कौन कौन से है और कौन से प्रोसेसर का कौन से रैम का laptop आपको लेना चाहिए। अब बात करते हैं आगे। अब यहाँ पे ऊपर की चारों कैटेगरीज हो गई, अब नीचे की तीन कैटेगरी। अगर आप ग्राफिक स्टूडेंट हो, गेमिंग खेलना चाहते हो laptop में, या Video editing करना चाहते हो, बेसिकली यहाँ पे ग्राफिक स्टूडेंट और Video editing, इनके लिए मैं laptop पहले सजेस्ट करूँगा, क्योंकि गेमिंग के लिए थोड़े से हाई कॉन्फ़िगरेशन वाले laptop की जरूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे गेमिंग वाले को थोड़ा सा साइड में हटा देते हैं। और यहाँ पे ग्राफिक स्टूडेंट अगर आप हो तो आपको आई फाइव या ryzen फाइव के लेटेस्ट जनरेशन की तरफ जाना चाहिए, या फिर एट जी बी रैम से सिक्सटीन जी बी रैम की तरफ भी जाना चाहिए। एट जी बी रैम में आप ग्राफिक स्टूडेंट हो तो सीखने के लिए ठीक है भाई, लेकिन जब आप यहाँ पे थ्री डी वगैरह ग्राफिक करते हो या फिर थोड़ा सा एडवांस लेवल पे जाना चाहते हो तो वहाँ पे सिक्सटीन जी बी रैम की तरफ आपको जाना पड़ेगा। आपका एस एस डी यहाँ पे one T B H D D के साथ five twelve S S D भी होना चाहिए साथ में, क्योंकि भाई अगर आप यहाँ पे Video एडिटर हो तो आपके पास डिजिटल वीडियो आने वाले जो कि एक एक वीडियो पाँच पाँच छः छः जी बी का या उससे भी बड़ा हो सकता है, तो उसमें स्टोरेज की आपको बहुत ज़रूरत होती है। तो यहाँ पे आप एस एस डी में जा रहे हो तो five twelve G B S S D ले लो, या फिर एच डी डी साथ में वन टी बी का भी ऐड करोगे तो अच्छा रहेगा। और डिस्प्ले में आप फिफ्टीन पॉइंट सिक्स ही ले लो या उससे बड़ा भी ले सकते हैं, लेकिन वो कैरी करने के लिए ईजी नहीं होता, इसलिए फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इनफ है। और 14 इंच में मत जाओ, क्योंकि आपको Video editing में देखना पड़ता है, स्क्रीन पे प्रॉपरली दिखना चाहिए, राइट। छोटी स्क्रीन रहेगी तो वहाँ पे वीडियो प्रॉपर एडिट करने के लिए ग्राफिक स्टूडेंट को भी 15.6 इंच का ही यहाँ पे laptop लेना चाहिए screen size. Windows 11 pre install होना चाहिए, minimum seven to eight hours battery तो यहाँ पे मैं रिकमेंड करूँगा कि भाई सेवन एट या जितना ज़्यादा आप कर सको, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा मल्टी टास्क आप करने वाले, एक साथ दो चार एप्लीकेशन ग्राफिक में या Video editing में ओपन करके रखने वाले, तो उस टाइम पर आपको बैटरी लाइफ भी ज़रूरी पड़ेगी। अब यहाँ पे कुछ laptop मैं यहाँ पे सजेस्ट करूँगा। रेडमी का laptop है, रेडमी प्रो, ये laptop बेहतरीन है बेसिक एक ग्राफिक स्टूडेंट्स के लिए। देखिए मैं बोल रहा हूँ कि ग्राफिक स्टूडेंट्स के लिए, एडवांस ग्राफिक अगर आपको करना है तो थोड़ा सा high configuration sixteen G B RAM में जाना पड़ेगा। तो ये रेडमी की तरफ से जो है, इसमें क्या है बेसिकली डिस्प्ले है fifteen point six F H D, full high definition वाला डिस्प्ले मिलेगा, एंटी ग्लेयर मेटालिक बॉडी मिलेगी, फिर Intel core i five eleven generation का प्रोसेसर मिलेगा। ये जो Redmi Pro मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ, ये 11 जनरेशन का आई फाइव का प्रोसेसर है, लेटेस्ट जनरेशन है 11 और 12 भी लेटेस्ट है, बेसिकली 12 ज़्यादा लेटेस्ट हो गया लेकिन 11 भी ठीक ठाक है। उसके बाद आठ जी बी की रैम यहाँ पे मिलती है डी डी आर फोर की, और ये एक्सपांडेबल नहीं रहती है, लेकिन यहाँ पे जो स्टोरेज है बेसिकली वो एक्सपांडेबल है। फाइव ट्वेल्व जी बी का स्टोरेज है, उसमें आप और भी एक्सपांड कर सकते हैं स्टोरेज में। साथ में यहाँ पे intel का आयरिस एक्सी ग्राफिक्स इनबिल्ट ग्राफिक रहेगा और विंडोज़ टेन इंस्टॉल रहेगा pre install M S Office life time validity के साथ इंस्टॉल रहेगा एंड रैपिड फास्ट चार्जिंग यहाँ पे होता है। थर्टी फाइव मिनट्स में फिफ्टी परसेंटेज बैटरी यहाँ पे चार्ज होती है यहाँ पे रेडमी बुक प्रो के अंदर। तो ये रेडमी की तरफ से एक बेहतरीन laptop है जिसकी कॉस्ट लगभग फोर्टी फोर थाउजेंड के आसपास जा रही है। तो आप डिपेंड है कि भाई आप अगर ग्राफिक स्टूडेंट हो तो आपको चालीस के आगे ही जाना चाहिए, मैं आपको बताऊंगा। Video editing के लिए ले रहे हो तो चालीस के आगे जाना चाहिए, पचास से चालीस के बीच में जाएंगे तो अच्छा रहेगा। और थोड़ा सा हाई एंड एडिटिंग के लिए जाना है तो उसके लिए कौन सा laptop लेना चाहिए मैं सजेस्ट करूँगा, डोंट वरी। उसके बाद आप एच पी का फिफ्टीन एस ये laptop भी सिलेक्ट कर सकते हैं जिसमें display fifteen point six inch F H D anti glare display रहेगा। A M D fifth generation Ryzen five ये प्रोसेसर रहेगा, फिफ्थ जनरेशन का ryzen फाइव का प्रोसेसर रहेगा five five double zero, fifth generation latest रहेगा, याद रखिए। एच पी फिफ्टीन एस में जो रैम आपको मिलेगी वो है सिक्सटीन जी बी की RAM, D D R four three two zero zero megahertz वाली रैम, काफ़ी अच्छा मेगाहर्ट्ज़ वाली रैम है, सिक्सटीन जी बी की रैम है दोस्तों। स्टोरेज मिलेगा फाइव ट्वेल्व जी बी जो कि यहाँ पे एक्सपांडेबल है, आप एक्सपांड भी कर सकते हैं। एम डॉट टू स्टोरेज यहाँ पे आपको मिलेगा, एम डी रेडॉन ग्राफिक आपको मिलेगा, विंडोज़ इलेवन इंस्टॉल मिलेगा एम एस ऑफिस के साथ साथ, और यहाँ पे आपको dual band wifi Bluetooth five point zero मिलेगा, बिल्ट इन एलेक्सा मिलेगा, फास्ट चार्ज सपोर्ट करता है, ये फिफ्टी परसेंटेज हो जाता है फोर्टी मिनट्स के अंदर, और फुल साइज बैकलाइट कीबोर्ड भी मिलेगा। तो एचपी का ये एक बढ़िया laptop है फिफ्टीन एस का ही, ये ए एम डी फिफ्थ जनरेशन वाला एचपी का फिफ्टीन एस वाला laptop है जिसमें आपको ये लगभग पड़ेगा फिफ्टी फाइव थाउजेंड तक, अभी रेट जो चल रहा है ये मैं बता रहा हूँ। तो ये आप ले सकते हैं अगर आपको लगता है कि थोड़ा सा रेडमी से अच्छा होना चाहिए जो पिछला मैंने बताया, तो उससे अच्छा ये एच पी फिफ्टीन एस वाला मैं रिकमेंड करूँगा, थोड़ा सा अच्छा एडिटिंग, क्योंकि इसमें सिक्सटीन जी बी रैम मिल रही है, ryzen का आपको लेटेस्ट प्रोसेसर भी मिल रहा है, वहाँ पे आपको intel प्रोसेसर मिल रहा है, यहाँ पे भी ryzen का प्रोसेसर मिल रहा है, इतना ही है। अब मैं बात करता हूँ कि भाई यहाँ पे ग्राफिक में आप थोड़ा सा एडवांस लेवल पे जाते हैं, थ्री डी एनिमेशन करना चाहते हैं, laptop पे गेमिंग खेलना चाहते हैं, हाई एंड Video editing करना चाहते हैं, तो इन सब के लिए मैं रिकमेंड करूंगा आसूस का T U F gaming F fifteen laptop, जिसमें dedicated four G B graphic आपको मिलेगा एनवीडिया का दोस्तों। जी हाँ, ग्राफिक आपके video editing, animation, high end video editing basically या गेमिंग के लिए बहुत यूजफुल होता है। ये गेमिंग पर्पज़ के लिए T U F gaming laptop बहुत ज़बरदस्त है। इसमें फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच की एफ एच डी मिलती है जो कि आई पी एस लेवल का डिस्प्ले यहाँ पे मिलता है, वन फोर्टी फोर हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है। Intel core i five ten generation का यहाँ पे प्रोसेसर आपको मिल जाता है, साथ में RAM eight G B RAM D D R four की मिलती है, और साथ में उसके बाद ये रैम एक्सपांडेबल है, अप टू थर्टी जी बी तक एक्सपांड कर सकते हैं। स्टोरेज मिलता है फाइव ट्वेल्व जी बी, यहाँ पे एस एस डी मिलता है स्टोरेज, और single zone R G B backlight keyboard भी है इसमें। मिलिट्री ग्रेड सर्टिफाई ये आसूस का laptop है दोस्तों। तो ये गेमिंग पर्पज़ के लिए बहुत ही बेस्ट है, आप इसमें Video editing भी कर सकते हैं, ग्राफिक एनिमेशन भी कर सकते हैं, जो चाहिए यूज़ कर सकते हैं। फिलहाल इन्होंने गेमिंग के लिए मेंशन किया, इसका कॉस्ट लगभग आप देखोगे करंटली है फिफ्टी सेवन थाउजेंड रुपीज़। इसके लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप इसे कंसिडर कर सकते हैं अगर आप गेमिंग पर्पज़ के लिए जाना चाहते हैं तो। तो ये Asus का एफ फिफ्टीन laptop है। इसके अलावा ryzen प्रोसेसर के साथ Asus का ए फिफ्टीन वाला सेम कॉन्फ़िगरेशन वाला laptop आता है। यहाँ पे मैं आपको स्क्रीन के ऊपर दिखा रहा हूँ ये भी।
यहाँ पे सिक्सटी थाउज़ेंड तक ये बजट में जाता है, क्योंकि यहाँ पे ryzen का फाइव लेटेस्ट जनरेशन वाला प्रोसेसर आपको मिल जाएगा। बाकी सारी चीज़ें, सारा कॉम्प्लिकेशन सेम रहेगा जो मैंने एफ फिफ्टीन में बताया था आपको, तो ए फिफ्टीन में भी वैसा ही रहेगा। तो चलिए ये ओवरऑल मैंने laptop आपको बताया, लेकिन अभी मेरा जो फेवरेट laptop है या मैं जो laptop रिकमेंड करूंगा वो laptop रिकमेंड करने की बारी आ चुकी है, वो है एच पी पवेलियन फिफ्टीन laptop. जी हाँ, एच पी की क्वालिटी मुझे अच्छी लगती है क्योंकि मैं एच पी के laptop यूज़ कर चुका हूँ पहले भी। और यहाँ पे एच पी पवेलियन फिफ्टीन जो laptop है इसका कॉन्फ़िगरेशन अगर आप देखेंगे तो ये ट्वेल्थ जनरेशन का प्रोसेसर देता है आपको आई फाइव में, सिक्सटीन जी बी रैम आपको यहाँ पे मिलती है, साथ में आपको five twelve G B S S D मिल जाती है, फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच का एफ एच डी मिलता है, I P S F H D anti glare display यहाँ पे मिल जाता है, आई सेफ डिस्प्ले यहाँ पे रहता है, अलेक्सा बैकलाइट कीबोर्ड यहाँ पे रहता है, फिंगरप्रिंट सेंसर भी यहाँ पे विंडोज़ इलेवन इंस्टॉल रहता है, और यहाँ पे इसका वेट भी लगभग पौने दो के जी के आसपास आपको मिलेगा। तो ये एक laptop है जो हाई Video editing या फिर आप गेमिंग के लिए तो मैं रिकमेंड नहीं करूँगा, लेकिन हाई Video editing या फिर एनिमेशन ग्राफिक्स के लिए आप जा सकते हैं। एक सेवेंटी टू थाउजेंड के आसपास ये laptop आपको मिल जाएगा। जनरली Video editing वालों के लिए at least sixteen G B RAM होना चाहिए और ग्राफिक भी होना चाहिए डेडिकेटेड, तो वो सारी चीज़ें इस वाले laptop में अवेलेबल है। तो ये भी एक laptop आप Video editing के लिए कंसिडर कर सकते हैं। सभी laptop के लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दी है, आप चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि यार ठीक है इनमें से कोई एक laptop आपको परचेस करना चाहिए तो आप कंसीडर कीजिए और परचेस कर लीजिए। तो ये मैंने आपको बताया कि भाई आपको laptop लेते समय क्या-क्या चीज़ें देखनी चाहिए और कुछ laptop भी आपको सजेस्ट किए। वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा है तो भाई लाइक शेयर और कमेंट करना, साथ में दोस्तों के साथ शेयर करना। अगर आपको मेरी टीचिंग स्टाइल पसंद है तो जाइए मेरे वेबसाइट पे, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ढेर सारे कोर्सेज आपको घर बैठे बैठे आईएसओ सर्टिफिकेट के साथ सीखने मिलेंगे। फिलहाल तो मैं मिलूंगा आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, सीखते रहिए, सिखाते रहिए। Bye bye.